प्रोग्राम की गई है स्वस्थ रहने के लिए जिन्दा रहने के लिए खुद को जिन्दा रखने के लिए और पूरे शरीर को बरकरार रखने के लिए उन में से कुछ शॉट कट अपनाती हैं वो दूसरों की कीमत पर जीना चाहती है ये अपराद है मान लीजे, कोई जेब कत्रा है उसका धंदा क्या है? आपने पूरे महीने में जो कमाया है उसे वो एक ही दिन में हड़प लेना चाहता है लेकिन वो भी समाज का हिस्सा है जब तक वो पकड़ाता नहीं अब अगर देश के सारे जेब कत्रे मिल गए और दिल्ली आ गए तो अब हर किसी की जेब कट जाएगी क्योंकि अभी और अगनाइज़ है तो अभी जिसे आप कैंसर कहते हैं वो बस यही है हर किसी के शरीर में कैंसर की कोशिकाएं होती है जब वो और और जगह पर एक अठा हो जाती है तो ये गंभीर समस्या बन जाती है इस हद तक की ये किसी की जान भी ले सकती है तो इसका हल क्या है? बताने को कई चीजे हैं सबसे पहले अपराद वही पनपता है जहां सिस्टम में कोई व्यवस्था नहीं होती समाज में अपरादी फलेंगे फूलेंगे अगर कानून व्यवस्था ठीक से लागू नहीं की गई तो हमारे सिस्टम में एक डिफेंस मेकानिजम है क्या हम इसे ठीक ठाक रख रहे हैं? क्या हम इस पर हर किस्म के स्टिमुलेंट्स और नशीली चीज़ से बंबारी कर रहे हैं? और फिर उम्मीद कर रहे हैं कि ये डिफेंस मेकानिजम काम करेगा? ये ऐसे काम नहीं करेगा हमें ये समझना होगा कि हर stimulant और नशीली चीज़ जो हम लेते हैं, वो हमारे defense mechanism को कमजोर करती है लोग सोचते हैं कि defense mechanism सिर्फ बाहरी infection के लिए बना है, नहीं शरीर के भीतर मौजूद अपराधियों को काबू करने के लिए भी defense mechanism काम करता है तो सीरी सी बात ये है, योगिक पद्धती में एक आसान सा logic है हमारे शरीर में ये cancer कोशिकाएं, लगभख 27 ये 28 गुना ज्यादा भोजन खाती हैं सामान्य कोशिकाओं की तुलना में तो अगर आप भोजन के बीच के gap को बढ़ा देते हैं योगिक संस्कृती में एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच के gap को 8 से 12 गंटे होना सबसे अच्छा मानते हैं अगर आप भोजन में 8 गंटे के gap को कायम रखते हैं तो ये cancer कोशिकाएं अपने आप मर जाएंगी क्योंकि वो भोजन के बिना जीवित नहीं रह सकती बाकी कोशिकाएं जीवित रहेंगी तो हमेशा हमने तै किया हुआ था सुभा एक भोजन, शाम को एक भोजन, बीच में कुछ भी नहीं खाना है और लोग हर महिने, महिने में कभी एक बार या दो बार पूरे दिन भोजन न करने का नियम पालन करते रहें हैं इसे काबू करने के ये आसान तरीके हैं इसके अलावा कई दूसरी चीजे हैं सबसे बढ़कर, अगर आपका मन और शरीर एक तरह से सहज और शान्थ हैं तो ये जीवित नहीं रहेंगी अगर आपका मन और शरीर किसी तरह के उथल पुथल में हैं तब ये जीवित रहेंगी और साथ ही साथ फलेंगी फूलेंगी भी। अगर समाज उथल पुथल में रहता है तो आगनाइस्ट क्राइम बढ़ जाते हैं। अगर समाज में व्यवस्था रहती है तो अपराद बहुत कम होते हैं। यही चीज हमारे शारेरिक सिस्टम के लिए भी सच है।